नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है Civil Dimensions चैनल पर। आज का हमारा टॉपिक है SS basket versus tandem basket. इस वीडियो में हम प्रैक्टिकल साइड वीडियो के जरिए दोनों में अंतर समझाएंगे और साथ ही इन टॉपिक्स को कवर करेंगे, जैसे किचन में यूज़ होने वाले बास्केट कितने प्रकार की होती हैं, इनमें क्या डिफरेंस होता है, आपके घर के लिए कौन सी बास्केट बेस्ट होगी और लास्ट में करेंगे प्राइस कंपैरिजन। तो चलिए शुरू करते हैं आज का यह वीडियो। सबसे पहले बेसिक समझ लीजिए। बास्केट दो प्रकार की होती है। पहला stainless steel बास्केट जो 304 या 202 ग्रेड की स्टील वायर से बनी होती है, जिनकी थिकनेस 3 से 7 एम एम तक होती है। इसमें नॉर्मल टेलीस्कोपिक चैनल लगाया जाता है जो किसी भी ब्रांड का हो सकता है। यह steel basket mostly made in India ही होती है। लोकल इंडियन ब्रांड्स द्वारा ही इन बास्केट को बनाया और बेचा जाता है। इस कारण से यह किसी भी साइज में कस्टमाइज भी करा सकते हैं। इन बास्केट की लोड बेयरिंग कैपेसिटी चैनल की क्वालिटी पर निर्भर करती है कि हमने चैनल किस क्वालिटी का लगाया है। अंदाज़ा पकड़ कर चलें तो 15 से 20 किलो वेट का सामान आप इन ड्रॉर्स पर रख सकते हैं। दूसरे टाइप्स की Kitchen Basket सिस्टम है इनोटेक या फिर Tandem basket system. Hettich company इन बास्केट सिस्टम को innotech drawer सिस्टम के नाम से मार्केट में बेचती है और हैफले कंपनी इस बास्केट सिस्टम को प्लम Tandem बॉक्स के नाम से बेचती है। हेटिक जर्मन कंपनी है और हाफले भी जर्मन कंपनी है। इसका मतलब ये हुआ कि यह कंपनीज अपना सारा मटेरियल अपनी ओरिजिन कंट्री से इंपोर्ट करती है, इसलिए यह ड्रॉअर सिस्टम महंगे होते हैं एसएस वायर बास्केट के कंपैरिजन में। इनोटेक और Tandem बॉक्स ड्रॉर्स का रनिंग मैकेनिज्म साइड फ्रेम में ही इनबिल्ट होता है। किसी भी प्रकार का चैनल, बेरिंग आदि विजिबल नहीं होते। एसएस वायर बास्केट की तुलना में इनकी लोड बेयरिंग कैपेसिटी भी ज़्यादा होती है। इन्हें आप अपनी लोड बेयरिंग कैपेसिटी के हिसाब से भी ऑर्डर कर सकते हैं। जैसे यह ड्रॉअर सिस्टम 30, 35, 40, 50 किलो आदि लोड बेयरिंग कैपेसिटी के साथ मिल जाते हैं। इन ड्रॉअर सिस्टम की साइड वॉल मेटल की ही होती है और बेस, फ्रंट पैनल और रेयर पैनल लैमिनेट प्लाईवुड का होता है या फिर जिस मटेरियल में हम किचन कर रहे हैं। वारंटी की बात करें तो एसएस वायर बास्केट की वारंटी चैनल की वारंटी पर निर्भर करती है, क्योंकि 304 ग्रेड की वायर बास्केट तो ख़राब ही नहीं होगी। 202 ग्रेड में रस्ट की वारंटी नहीं दी जाती। चैनल की वारंटी आपको 2 साल तक मिल जाती है। इनोटेक या Tandem बास्केट सिस्टम की वारंटी 80,000 साइकिल्स या फिर 10 साल की होती है।
अब इनके एडवांटेजेस और डिसएडवांटेजेस की बात कर लेते हैं। stainless steel basket में नॉइज़ और वॉबल बहुत ज़्यादा होता है, वहीं इनोटेक या फिर Tandem बास्केट में नॉइज़ और वॉबल ना के बराबर होता है। SS Basket में Soft Close चैनल का यूज़ कर सकते हैं, वहीं इनोटेक या फिर Tandem बास्केट Soft Close ही आते हैं। stainless steel वायर बास्केट में वेंटिलेशन काफ़ी अच्छा होता है क्योंकि वायर के बीच में काफ़ी गैप होता है। वहीं इनोटेक बास्केट सिस्टम ड्रॉर को कंटेनर का शेप दे देता है, इसलिए इसमें वेंटिलेशन बहुत कम होता है। एसएस ड्रॉर में गैप होने के कारण ग्रिल से स्पून आदि पास हो जाती है, कई बार कढ़ाई आदि हैंडल भी फंस जाता है। इनोटेक सिस्टम में बेस बिल होता है जो यूज़ करने में भी काफ़ी कन्वीनियंट होता है। एसएस डोर सिस्टम ज़्यादातर कारपेंटर मेड किचन में किया जाता है, यह इजी टू इंस्टॉल होता है। Innotech drawer system modular kitchen manufacturer और मशीन मेड किचन में किया जाता है। एसएस डोर सिस्टम में कटलरी ड्रॉर में परफोरेटेड शीट का यूज़ किया जाता है। इनोटेक ड्रॉर सिस्टम में कटलरी के लिए ऑर्गेनाइजर्स का यूज़ किया जाता है जो एक अलग एसेसरीज है। प्राइस की बात करें तो एसएस वायर बास्केट का प्राइस बाय वेट और पर पीस दोनों के हिसाब से ही आता है। अगर बास्केट कस्टमाइज है तो वेंडर केजी के हिसाब से चार्ज करेगा। 304 ग्रेड के लिए पर केजी प्राइस 300 से 350 तक हो सकता है और अगर रेडीमेड बास्केट लेंगे तो पर प्राइस के हिसाब से 1500 से 2500 तक प्राइस हो सकता है। Tandem बास्केट 5000 से 7000 रुपये के बीच में आती है। एस्थेटिक की बात करें तो SS Basket देखने में प्रीमियम एसेसरी नहीं लगती, वहीं Tandem या फिर Innotech basket premium and rich look feel देते हैं। प्राइस से रिलेटेड लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दिए हैं, आप यहां जाकर चेक कर सकते हैं। इन शॉर्ट, अगर आपका बजट लो है और आप durable, eco friendly, convenient and easy to clean product देख रहे हैं तो आपके लिए stainless steel वायर या फिर परफोरेटेड बास्केट बेस्ट होगी। और अगर stylish, elegant, highly functional designer product ढूंढ रहे हैं और बजट का कोई इशू नहीं है तो Tandem या फिर इनोटेक बास्केट सिस्टम आपके लिए बेस्ट होगा। किचन मटेरियल और डिज़ाइन से जुड़े कुछ यूज़फुल लिंक्स मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल दिए हैं, इन्हें आप जाकर देख सकते हैं। होप यह वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगी होगी तो वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching Civil Dimensions.